हजबन और वाइफ एक ओल्डाउन में वापस आया और यही पर वाइफ का एक्स बॉइफ्रेंड था जब एक्स बॉइफ्रेंड इनके घर पर काम करने लगता है तो सब कुछ कॉम्प्लिकेटेड हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको स्ट्राउ डॉक्स एक हॉलिवड थिलर मुवी एक्सप्लेंड करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एक कपल अपने ओल्ड टॉम में वाउपर जा रहा था एक्च्छल में टाउन वाइफ का है यहाँ पर वाइफ का नाम है एमी और हस्बन का नाम है डेविड बहुत सालों पहले अपने ड्रेम्स को कंप्रेट करने के लिए एक्ट्रेस बनने के लिए एमी एले गई हुई थी यही पर वो डेविड से मिली एक्च्छल में डेविड मूवी राइटिंग का काम करता है अब उन दोने ने शादी कर ली थी अपनी फैमिली बढ़ाने के लिए एक बेबी के लिए वो एक छोटे से टाउन में रहना चाते थे अभी अभी थोड़े दिनों पहले एमी के फादर की टेथ हुई तो उनका घर उसे मिल चुका है तो इसे टाउन में आकर अभी रहने वाले थे इस टाउन में आने के बाद एमी को अपने बच्पन की सारी यादे आ रही थी एक डारेक लिए एक बार में पोशते हैं बार में सब लोगों ने एमी और उसके निव हस्बन को नोटिस किया उन्हें डेविड सिटी से है इसलिए बहुत ही अजीब लगता है वीक लगता है इसी बार में एमी का एक्स बॉइफ्रेंड भी था जिसका नाम में चारली चारली आकर एमी से बात करता है एमी की घर पर काम करने के लिए डेविड ने ओनलाइन जॉब डाला था और इसी जॉब के लिए चारली ने अपलाइ किया है तो इसके बारे में वो डेविड से बात करता है डेविड को अच्छा लगा कि एमी चारली को जानती है तो इसी वज़े से उसने घर रिपेरिंग का काम उसे दे दिया डेविड जब बार पर जाकर ट्रिंक ले रहा था तो यहां की लोकल कोश ने जगड़ा स्टार्ट कर दिया उन्हें बहुत ज़ादा पीनी थी पर बार्टेंडर उन्हें मना कर रहा था यह जगड़ा और भी बढ़ने लग गया था तब यहां का शेरी बाग कर यहां सब चीजे कूल डाउन करता है इस टाउन में सब लोग बहुत ही अग्रेसिव है तो डेविड को यह अनकमफटेबल लगता है यही बार में डेविड ने एमी और चारली की फोटो देखी जब वो स्कूल में थे तब एक दुसरे को डेट करते थे इसी टाउन में एक मेंडली अनस्टेबल आदमी भी है जिसका नाम है जेरीमी एक्चुल में जेरीमी को बहुत सालों पहले मेंडल हॉस्पिटल में भीज देना चाहिए था पर इस टाउन में वो हर एक आदमी का खैल रखते है जब एमी और डेविड बार से बाहर निकले तो जेरीमी उनके कार में बैठा हुआ था डेविड को इस पर गुस्सा आता है पर वो कुछ बोलता नहीं एमी ने जेरीमी को रिक्वेस्ट किये और वो वहाँ से चला गया घर आते वक डेविड ने एमी से पुछा या चारली तुम्हारा बॉइफ्रेंड था एमी पुछती है क्या तुम्हें जेलस लगा फाइनली मैं तुम्हारी वाइप बनी ये दोनों मिलकर फिर अपना हाउस देखते है इन्हें बहुत सारे काम की ज़रूरत पड़ेगी पर फिर भी इसके लिए वो एक्साइटेड है इनका शिफ्टिंग का काम स्टार्ट हो जाता है डेविड एक न्यू मूवी पर काम कर रहा था तो इसी वज़े से वो मूविंग में हेल्प नहीं कर बाता तो एमी सब चीज़े देख लेती है अगली सुबा चारली बहुत जल्दी अपने सब फ्रेंड्स को लेकर रूप पर काम करने लग गया था इस वज़े से डेविड की नीन खराब हो गए इसके बारे में उसने चारली से जाकर बात की तो चारली कहता है इस टाउन में हम सब लोग जल्दी उठते है जल्दी सब कुछ काम करते है डेविड कहता है कल से ज़रा लेट आना चारली भी ये बात मान गया हमें इन दोनों की कन्वरसेशन से लगता है ये शायद अब ट्रबल होगा पर चारली ने इसे लाइटली लिया हुआ था थोड़ी देर में डेविड जब अपनी बूप पर काम कर रहा था तो अचानक से चारली का फ्रेंड घर में आकर उसने बियर निकाली और डेविड से बात करने लग गया ऐसे कोई भी घर में घुस कराना बात करना इस डेविड को सही नहीं लगता इसके बारे में उसने एमी से बात की एमी कहती है कि यह स्मॉल टां है इस में लोग फ्रेंड लियोते है या सब कुछ नॉर्मल बात है पर फिर भी डेविड जाकर उससे बात कर सकता है डेविड ने फिर चारली से इसके बारे में बात कि चारली को भी कुछ भी कलत नहीं लगता आज चारली को अपने फ्रेंज के साथ जल्दी हंटिंग पर जाना था तो काम वैसे ही छोड़ कर वो चले गए रात में चारली और उसके फ्रेंज मिलकर डिसकस कर रहे थे यह डेविड के पास बहुत सारे पैसे है वो कुछ ना कुछ तो कर सकते है चारली ने का कि हमें काम के लिए जितने पैसे लगेंगे उतने हो हमें पे करने वाला है वो कुछ भी illegal करना नहीं चाहता रात में David और Amy Chase खेल रहे थे और खेलती-खेलती intimate होके Nixon में हम Coach और Jeremy के ब्रदर को देखते है actual में Coach की एक बेटी है जिसके आसपास हमेशा Jeremy खुमता रहता है Coach ने Jeremy के ब्रदर को कहा इसे जल्दी से mental hospital में तुम डाल दो अगर वो मेरी बेटी के आसपास दिखा तो मैं उसे बहुत मारूंगा Jeremy का ब्रदर भी अशूर करता है कि वो कोई भी trouble create नहीं करेगा इसके बाद next day morning में Amy running कर रही थी running कर देगर दे Charlie और उसके सब friends उसे बहुत बुरी नजरों से देखते है उसे बहुत ज़ादा uncomfortable लगा वो जब घर में आए तो इसके बारे में उसने डेविड से बात कि डेविड उसे कहता है तुम्हें सही से कपड़े पहनने चाहिए Amy को इस पर बहुत ज़ादा गुस्सा आ गया वो कहती है यह सब मेरा ही fault था डेविड गयता है कि अगर तुम अच्छे से कपड़े पहनोगी तो तुम्हें respect मिलेगी डेविड की इस घटिया सोच पर Amy को बहुत ज़ादा गुस्सा आता है वो फिर अपने उपर के कमरे में गई वहाँ से चारली और उसके friends को देख सकती थी उसने अपना टॉप निकाल कर उन्हें अपनी body दिखा दी क्योंकि वो यही चाते थे डेविड का गुस्सा निकालने के लिए उसने किया था चारली यह देखकर खुद embarrassed हो जाता है अगले दिन चारली और उसके friends फेसे अपना काम खतम करकर टाउन में जा रहे थे डेविड को टाउन से दूर यहाँ पर कोई भी call का reception नहीं मिलता तो वो भी उनकी पीछे-पीछे आ रहा था वो बहुती slow car चलाते 30 की speed पर जो डेविड को अच्छा नहीं लगता वो उसे आगे जाने के लिए side दे नहीं रहे थे डेविड को जब उन्होंने side दी तो आगे construction चल रहा था डेविड कुछ भी करकर अपनी car को control कर लेता है आज उसकी जान भी जा सकती थी यह Charlie और उसके friend ने जान बुच कर किया था टाउन में आकर डेविड अपने car का tire बदलवाता है यही पर उसने एक लड़की को जेरेमी के साथ flood करता देखा इसका मतलब है जेरेमी खुच जाकर कोच की बीटी के साथ बात नहीं करता वो ही उसके पास आती है लास्स सीन में इसी बात को लेकर जेरेमी के ब्रदर और कोच में फाइट हुई थी डेविड फिर बार में गया और वहाँ पर कुछ फ्रेंड्स बनाने की कोशिश करता है एक आदमी ने उसे फुटबॉल के गेम के लिए इन्वाइट किया सब में घुल मिल जाने के लिए डेविड भी इसके लिए हा कहता है इसके बाद नेकसिन में एमी और डेविड चर्च में आय हुए थे डेविड गॉड पर बिलिव नहीं करता वो एमी के लिए यहां आया हुआ था पर बीच में ही उठकर वो चला जाता है बाहर कार में जाकर वो सो रहा था सब कुछ खतम होने के बाद चारली डेविड के पास आया उसे कहता है मैं तुम्हें एक एरवाइस देना चाहता हो तुम्हें जो लगे वो तुम भी लिव कर सकते हो पर फिर भी इस तरीके से जर्श के बीच में उट कर जाना ये बहुत ही गलत है ये कुछ लोगों को डिस्रिस्पेक्टफुल लग सकता है वो उसे एक टाइप की धमकी दे रहा था डेविड भी ये बात मान गया डेविड चारली से आता है मुझे बाइबल से एक बात याद है नेबर की वाइफ पर नजर नहीं डालनी चाहिए चारली ने का कि अगर नेबर की वाइफ तुम पर नजर डाल रही हो तो क्या किया चाहिए ये खहे कर वो चला गया इसके बाद नेक सीन में गेम देखने के लिए सारा टाउन आया हुआ था एमी कोच की बेटी से बात कर रही थी तबी जेरेमी आकर उसे बात करने लगता है ये कोच ने देखा उसे बहुत जादा गुस्सा आ गया वो डारेक्ली जेरेमी को आकर मारने लगता है जेरेमी सिर्फ बात कर रहा था कोच का इस तरीके से उसे मारना एमी को गलत लगा वो कोच को रोगने की कोशिश करती है पर कोच का एमी पर भी गुसा हो गया था चारली ये सब देखता है और कोच को कंट्रोल कर लेता है डेविड ने एमी को यहाँ से चलने के लिए कहा एमी डेविड पर भी गुसा थी कि उसने कुछ भी नहीं किया डेविड कहता है कि इस तरीके से fight करना ये उसके principal के खिलाफ है आज राट डेविड ने जब अपना closet खोला तो उसमें cat को hang कर दिया गया था वो देखकर बहुत ही disturb हो जाता है एमी इस पर बहुत जातों गुसा होगी उसे पता था Charlie या उसके कुछ friends नहीं किया होगा डेविड कहता है हम directly उन्हें accuse नहीं कर सकते हमारे पास कुछ proof होना चाहिए एमी पूछती है क्या तुम कुछ भी करने नहीं वाले है डेविड कहता है कि मुझे आसपास मेरी cat कहीं भी मिलनी रही उनके expression से हमें बहुत सारी चीज़े पता चलेगी एमी के फादर को hunting बहुत अच्छी लगती थी इनका एक trap घर में पड़ा हुआ था तो इसी को लगाने के लिए डेविड ने चारली से help ली एमी यहावर इनके सामने दूद लेकर आती है कहती है मेरी cat मुझे कहीं भी मिल नहीं रही ये देखकर सारे लोगों के expression change हो गए थ तो उन्हेंने डेविड को भी invite किया डेविड को लगता है कि अगर उनके साथ क्या उनसे जरा friendship की तो सब कुछ ठीक हो जाएगा तो इसलिए अगले दिन उनके साथ चला क्या चारली हंडिंग के लिए नहीं आया हुआ था हंडिंग करते करते अचानक से एक डियर डेविड के बास से गया चारली की फ्रेंड उस पर गूली चलाते है और यह डेविड को लगने वाली थी उन पर बहुत जादा गुसा हो जाता है वो लोग भी गुसे में डेविड को जंगल में छोड़ कर वहां से चले जाते है इसे के पैरलल में चारली एमी के घर पर पहुच जात घर में आने देने के लिए मना करे थी पर फिर यह ज़बरदस्ति घर में घुस गया उसे जबरदस्ति करने लग जयता है एमीनों से रिजिस्ट करने की कुशिश की पर वो कुछ भी करने पाए चारली के साथ उसका फ्रेंड भी था उसने भी एमी का रेप किया डेविड र उसने एमी को बताई, एमी उससे कुछ भी बता नहीं पाती, उससे कहती है तुम एक कावर्ड हो, जब एमी ने चारली और उसकी फ्रेंड की कम्प्रेंट डिविड के पास कही थी, तो डिविड ने कुछ कहा होता, तो चारली की आज कुछ भी हिम्मद नहीं होती है, एमी रो पूरे काम के पैसे ले लेता है और यहां से चला जाता है जो भी हुआ इस सबसे एमी मुवान करना चाहती थी आज राज सारा टाउन मिलकर गेम देखने के लिए जा रहा था तो यही देखने के लिए एमी और डेविड दोनों आए यही वफे से कोच की बेटी जेरेमी से बा वो सबसे पुछता है तो उसके बेटी की फ्रेंड ने कहा कि मने उसे जेरेमी से बात करते हुए देखा था कोच बहुत जादा गुस्सा हो गया हर जगा पर उसे ढूणने लग गया वो जब लॉकर रूम में आता है तो जेरेमी डर गया कोच की बेटी की मुव पर उसने हा लगा यह सब एक्सिदेंटली हो गया था गेम देखने के लिए चारली और उसके फ्रेंड भी आये हुए थे यह जब एमी उन्हें नोटीस करती है तो उसे अनकंफ़टेबल लगता है वो जल्दी से इस गेम से घर जाना चाहती थी डेविड और एमी जब घर जा रहे थे तो अचाना से डेविड उनके गाड़ी के सामने आ किया इस एक्सिदेंट की वज़े से जेरेमी के हाथ पर चोट आ गई थी डेविड जल्दी से जाकर उसे हेल्प करता है जेरेमी सिर्फ एक ही बात कर रहा था कि यह सब मिने नहीं किया डेविड ने एम्बूलन्स को कॉल किया और जेरेमी को अपने घर लेकर जाता है हर जगावर कोज उनी बेटी को ढून रहा था डूनने में उसने चार्ली और इसके फ्रेंड से हेल्प ली जब डेविड ने एम्मूलन्स के लिए कॉल किया था तो इनमें से एक ने पुलिस के रेडियो पर यह सब बात सुन ल जेरेमी बार-बार बता रहा था कि मैंने नहीं किया और कोज की बेटी उसके पास नहीं है तो डेविड समझ गया इशायद कोज की बेटी को कुछ हो गया है और सारा ब्रेम जेरेमी पर आएगा अगर जेरेमी को बाहर भेज देता है तो सारे लोग मिलकर उसे मार डालेंग तो इसी वज़े से वो जेरिमी को बाहर नहीं भेजता वो कहता है कि पुलीस को बोला उसके बाद ही हम जेरिमी को बाहर भेजेंगे यहाँ बहुत सारा नौइस हो रहा था तो शेरिफ भी वहाँ पर पहुँज गया सारे लोगों के हाथ में गन थी शेरिफ ने सब लोगों को शान्त होने के लिए कहा शेरिफ जाकर डेविड से बात करता है कहता है जेरिमी को मुझे दे दो सब कुछ ठीक हो जाएगा शेरिफ ही लोकल ही है तो डेविड उस पर बिलीव नहीं करता यह दोनों जब बात कर रहे थे तबी कोच और भी जादा गुसा हो गया अब तक जेरेमी ने उसकी डॉर्टर की साथ क्या क्या होगा यह वो imagine भी नहीं कर सकता यही गुसे गुसे में उसने directly शेरीप पर गूली चला कर उसे मार डाला डेविड है देखकर बहुत जादा डर जाता है जली से जाकर उसने सब डोर्स वेगरा सब कुछ लॉक कर दिया एमी भी बहुत जादा डर चुकी थी वह गहती है भार बहुत सारे आदमी है अब यह help के लिए किसी को भी call भी नहीं कर सकते एमी को लग रहा था कि उन्हें जेरेमी को उन्हें दे देना चाहिए डिविड कहता है हमने अभी अभी एक murder witness किया वह हमें अब जिन्दा नहीं छोड़ेंगे यहाँ जीने के लिए उन्हें fight करने पड़ेगी जेरेमी ने एमी को अपने फादर की गन निकालने के लिए कही घर में उसने trap बिछा दिया उसके पास जो भी cooking को oil था यह सारा को जो boil करने लग गया चारली और उसके friend घर में आनी पा रहे थे तो बाहर डिविड की बहुत ही expensive car उन्हें ने food दी चारली का एक आदमी खिडके से अंदर आ रहा था उसका हाथ जिस जगा पर रखा हुआ था वही पर डिविड ने nail gun से उसे pin कर दिया फिर coach गुसे में अपनी gun लेकर खिडके में आया अभी अभी जो oil डिविड ने boil किया था यह डारिकल उसके face में वो डाल देता है उसने दो लोग को injure किया तो डिविड अपने घर में गाने लगाता है एक open invite था fight के लिए चारली भी इस बात से impressed हुआ चारली और उसके friend गाड़ी में बैठते है यह गाड़ी directly उन्होंने उनके wall में डाल दी अब coach घर में अंदर खोस आया था डिविड छुप किया और coach से ही उसकी gun उसने ले ली उसे shoot करकर वो मार डालता है सबको मारते मारते उसके गोलिया खतम होगे और अभी तक चारली जिन्दा था चारली का friend और वो जल्दी से उपर के कमरे में पहुच जाते है चारली का friend भी गुश्सा है तो एमी को मारने वाला था पर चारली उसे gun नीचे रखने के लिए कहता है तभी एमी ने अपनी gun ली और चारली का friend को मार डाला इसे एमबुश में डिविड चारली पर हमला कर देता है डिविड उसे कुछ भी नहीं कर पाया चारली और उसमें बहुत ज़्यादा fight हुई वो उसे मारने वाला था तभी एमी भी चारली को मारने लग जाती है चारली ने एमी से कहा कि वरी मत करो मैं तुम्हें protect करूंगा तभी अचानक से डिविड ने पीछे से एक trap लेकर डारेकली चारली के head में डाल दिया उसकी instantly death हो गे finally एमी के साथ जो भी हुआ इसका बदला डिविड ने ले लिया इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीस इस लाइक कर दीजेगा ये बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीस इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलिएगा हम फिर इसे मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये